अस्सलाम वालेकुम, welcome to Masoom's Food Secrets. आज मैं आपके साथ एक इंतहाई यूनिक रेसिपी शेयर करूंगी, तो उसके लिए आपने वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और अगर आप Facebook पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लेना है। तो सबसे पहले हम पैन में ऐड करेंगे दो कटे हुए Baingan, अच्छे तरीके से हमने वॉश करके ऐड कर लिए और इसके अंदर जाएगा जी एक टीस्पून के करीब नमक और फ्लेम आपने यहाँ पे मीडियम रखना है और टू टेबल स्पून oil इसके अंदर ऐड करना है। अब आपने इसको स्लो फ्लेम पे कवर करके पकाना है छः मिनट के लिए, जब तक ये सॉफ्ट नहीं हो जाते। और जैसे ही इसको अगर टच करें तो ये मेल्ट जो है ना पेस्ट बनने लग जाए, इस तरीके से आपने इसकी कुकिंग करनी है। तो ये देखें छः से सात मिनट हमारे कंप्लीट हुए low flame पे और ये हमारे जो Baingan है वो अच्छे तरीके से पक चुके हैं। अब आप इसको चम्मच की मदद से इस तरीके से मैश करेंगे तो ये ख़ुद ही जो है वो पेस्ट की शेप में आता जाएगा। बिल्कुल आपने इसको फुल पेस्ट नहीं बनाना, कुछ दरदरा सा भी रखना है। अब इसके अंदर एक अंडा ऐड करेंगे। बहुत यूनिक रेसिपी है ये, बहुत मज़ेदार बनती है और उसमें कुछ स्पाइसेस जाएंगे जिसमें एक टेबल स्पून सूखा धनिया पाउडर, एक टीस्पून ज़ीरा, एक टीस्पून काली मिर्च, एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, हाफ़ टी स्पून नमक और एक टीस्पून ही गरम मसाला पाउडर जाएगा और एक कटा हुआ onion जाएगा बड़े साइज़ का। और अगर आपके पास छोटे onion है तो आप दो ऐड करेंगे और यहाँ पे एक टीस्पून के करीब जाएगा Garlic. और bread crumbs है हमारे पास 2 cups, और अगर आपको कप्स में नहीं पता तो तीन ब्रेड के स्लाइस आप क्रम्स करके डालेंगे और हरा धनिया डालेंगे आप handful. ये जो bread crumbs हैं ये हमारा बाइंडिंग एजेंट है और हरी मिर्चें जाएंगी इसके अंदर दो अदद chopped. अब आपने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। बिल्कुल परफेक्ट जो है क्वांटिटी मैंने आपके साथ शेयर की है। ये हमारा टी टाइम स्नैक है, रेन टाइम स्नैक है और विंटर टाइम स्नैक है। बहुत मज़ेदार, जब भी कुछ ऐसा बनाने का दिल ना करे कि ज़्यादा टाइम ना हो तो ये रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट है। अब आपने क्या करना है कि oil गरम करके सारी टिक्कियाँ बना के फ्रेश बना के आपने इसके अंदर ऐड करनी है और टोटल कुकिंग टाइम आपने देना है पाँच से छः मिनट। जैसे ही कलर चेंज होगा आप इसको उतार लेंगे। फ्लेम आपका मीडियम रहेगा। एक साइड से कलर आ चुका है, दूसरी साइड से भी कलर का हम वेट करेंगे और फिर ये हमारे मज़ेदार से जो स्नैक्स हैं हमारे रेडी हो जाएंगे। और इसका टेस्ट बिल्कुल किसी चिकन से कम नहीं, किसी मटन से कम नहीं, इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये हमारे सारे कबाब जो हैं वो फ्राई हो चुके हैं, इनको हम एक एक करके सारे निकाल लेंगे। और आप चाहें तो इसको डीप फ्राई करें, चाहे तो शैलो फ्राई करें, ये आप पे डिपेंड करता है, लेकिन शैलो फ्राई जो है वो ज़्यादा बेहतर है। और oil का इस्तेमाल किया करें जब भी कोई चीज़ फ्राई करते हैं। और ये स्नैक्स घी में अच्छे नहीं पकते, oil में ज़्यादा अच्छे बनते हैं। और हमारे फेवरेट एग प्लांट स्नैक्स जो हैं वो बन चुके हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और हमें दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।